Hello guys, welcome to GharKakhana by Jyoti.
इस क्रिसमस मौके पे मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हम सब का फेवरेट, स्पेशली बच्चों का फेवरेट मफ़िन की रेसिपी, जिसे आप कभी भी क्रिसमस हो, बर्थडे पार्टी हो या किसी अदर ओकेशन में आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की है, फटाफट से शुरू करते हैं। क्रिसमस के लिए मफ़िन बनाने के लिए यहाँ मैंने करीब थ्री फोर्थ बॉल Maida लिया है। उसके बाद हाफ छोटा बॉल Custard Powder लिया है। फिर चीनी ली है, इसको मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया था। इसमें आप मीठा अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फ्लेवर के लिए यहाँ मैंने Vanilla Essence लिया है। आप इसकी जगह इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है तो। वाइट Vinegar लिया है, ये सिंथेटिक वाइट Vinegar है, आप कोई भी इसमें Vinegar यूज़ कर सकते हैं। यहाँ Milk लिया है और Baking Powder लिया है और लास्ट में मैंने ये one four tablespoon baking soda लिया है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक बड़ा सा कांच का बॉल ले लिया है, आप इसके जगह स्टील का भी ले सकते हैं। उसमें मैं ये थोड़ा सा Milk डाल दूंगी। मैंने इसमें हाफ Milk अभी यूज़ किया है, बाकी का दूध हम बाद में यूज़ करेंगे। तो इसी के साथ इसमें जाएगा थोड़ा सा Vinegar. अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। अब 10 मिनट भी हो चुके हैं गाइस। ये देखिए दूध कर्डल हो गया है, फटना शुरू हो गया है। तो अब हम इसमें एक स्ट्रेनर रखेंगे और इसमें जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट है ना वो डाल देंगे। सबसे पहले हम डालेंगे इसमें Maida, उसके बाद डालेंगे Sugar, फिर डालेंगे Custard Powder और baking, baking powder, baking soda. तो अब इन सबको हम सीव कर लेंगे। गाइस ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी से जो मफ़िन है ना वो बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे। इनको सीव कर लिया है मैंने, अब अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और लास्ट में मैं इसमें ये दूध डाल दूंगी। विस्कर की सहायता से अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और एक बैटर तैयार करेंगे। गाइस ध्यान रखिए कि बैटर ना ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब इसमें मैं ये वैनिला डाल रही हूँ।
और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों ये बैटर तैयार हो चुका है मफ़िन बनाने के लिए। तो अब मैंने ये केक का टिन ले लिया है। तो यहाँ मैंने ये मफ़िन का ये सिलिकॉन के मोल्ड आते हैं मफ़िन वाले, वो रख दिए हैं। आप इसकी जगह कटोरी, ग्लास, पेपर ग्लास कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसको आप घी से ग्रीस कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने पाँच मफ़िन के मोल्ड रख दिए हैं। अब इसमें मैं ये बैटर डाल दूँगी, जो मफ़िन के लिए बनाया था ना वही बैटर है, वो डाल दूँगी। गाइस बस ध्यान रखिए कि थोड़ा-थोड़ा हमें इसमें बैटर डालना है, ज़्यादा ऊपर तक मत फिल करना क्योंकि जो मफ़िन है फिर वो बाहर आ जाएंगे, क्योंकि मफ़िन बनकर फूलते हैं ना गाइस, तो इसलिए थोड़ा सा स्पेस हमें छोड़ना पड़ेगा। अब यहाँ ये मफ़िन भी मैंने तैयार कर ली है। दूसरी तरफ मैंने ये रखा है बड़ी सी कढ़ाई, उसमें मैंने डाला है थोड़ा सा नमक और स्टैंड। आप स्टैंड की जगह कोई स्टील की प्लेट भी या कटोरी भी रख सकते हैं। तो अब मैं उसमें ये तैयार किए हुए मफ़िन को प्लेस कर देती हूँ और ऊपर से मैं लगा देती हूँ इसमें लिड। तो गाइस अब हमें इसे 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में कवर करके इसी तरह बेक होने देना है। तो जब तक ये बेक हो रहा है, चलिए हम अपने व्हिप क्रीम की तैयारी कर लेते हैं। अब उसके लिए यहाँ मैंने ले लिया है कांच का बर्तन और साथ में मैं ये, मैंने ये लिया है इसमें व्हिप क्रीम वनीला फ्लेवर की, जो कि पाउडर फॉर्म में है। आप इसकी जगह जो लिक्विड व्हिप क्रीम आती है वो भी ले सकते हैं। अब मैं इसे कट कर लूँगी और इस पूरे पैकेट को इसमें पलट दूँगी। ऊपर से यहाँ थोड़ा सा दूध डाल दूँगी। पहले हमें थोड़ा सा ही दूध मिक्स करना है इसमें। चलिए अब इसमें इलेक्ट्रिक बीटर से मैं बीट कर लेती हूँ। इसकी जगह आप विस्क से भी यूज़ कर सकते हैं और फोक से भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें मेहनत ज़्यादा लगेगी तो मैं इसी से कर देती हूँ। अब यहाँ मैं थोड़ा सा Milk और डाल दूँगी। ये देखिए व्हिप क्रीम तैयार होनी शुरू हो गई है। अब इस स्टेज में मैंने यहाँ डाल दिया है Sugar Powder. तो चलिए इसे भी बीट कर लेते हैं।
कलर के लिए यहाँ मैंने लिया है अजंता का फूड कलर, जो कि ड्राई फॉर्म में है। आप इसकी जगह लिक्विड भी ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा कलर आता है इससे। ये देखिए मैंने कितना थोड़ा सा कलर डाला है और इसमें कितना प्यारा कलर आएगा। इसको बीट कर लेते हैं हम फिर से। और व्हिप क्रीम बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए मैंने बोला था ना कि कितना प्यारा कलर आया है इसमें, बिल्कुल पैरेट कलर। अब इसकी एक निशानी है, ये देखिए मैंने इस बॉल को पलट के देखा है तो व्हिप क्रीम गिर नहीं रही है। That means ये पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। तो चलिए फिर अब बढ़ते हैं अपनी मफ़िन की ओर और, और चेक करते हैं ये मफ़िन बने कि नहीं।
एक टूथपिक या नाइफ़ की सहायता से हम इसमें चेक करेंगे। मैं सेंटर में डाल के देखूंगी कि ये पूरी तरह से बन गए हैं या अभी भी बनना बाकी है। ये देखिए अभी भी इसमें चिपक रहा है, तो that means ये पूरी तरह से तैयार नहीं हुए हैं। तो चलिए फिर दो मिनट के लिए इसे और बेक करने देते हैं। अब दूसरी साइड यहाँ मैंने एक स्टील का ग्लास ले लिया है और ये मैंने एक पाइपिंग बैग ले लिया है। इसमें मैं डालूंगी नोज़ल। मेरे पास इस तरह का ये नोज़ल रखा था तो मैं यही यूज़ करने वाली हूँ। इसको मैंने इस पाइपिंग बैग में डाल दिया है। आप बिना नोज़ल के भी इसे बना सकते हैं। तो आगे से मैं इसे कट कर लूँगी और इसको मैंने इस तरह से ग्लास में रख दिया है। अब इसमें मैं ये व्हिप क्रीम भर दूँगी। ये देखिए, ये मैंने सारी व्हिप क्रीम इस पाइपिंग बैग में भर दी है, तो इस तरह से छोड़ दूँगी। चलिए फिर मफ़िन को एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं। मैंने लिड हटा लिया है और मैं ये टूथपिक डाल के देखती हूँ। देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन बाहर आई है, तो that means muffin बनकर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब मैं इन्हें उतार लेती हूँ गैस से। गैस को मैंने बंद कर दी है और अब मैं इसे उतार लेती हूँ। ये देखिए मैंने मोल्ड हटा के भी देख लिया, ये मोल्ड बहुत ही इजीली इसमें से रिमूव हो जाते हैं और कितना प्यारा टेक्सचर आया है आप देख सकते हैं। तो चलिए फिर इनको डेकोरेट कर लेते हैं। वैसे तो आप ऐसे भी इसे खा सकते हैं, पर मैं क्रिसमस के लिए बना रही हूँ तो डेकोरेशन तो बनती है ना। तो आप इसमें किसी भी तरीके का डिज़ाइन दे सकते हैं।
ये मैंने इससे फिल कर दिया है और ये देखिए मेरे पास एक गोल्डन बॉल्स रखे हैं, तो मैं इससे इसे डेकोरेट कर लेती हूँ। आप इसकी जगह इसमें Sugar भी डस्ट कर सकते हैं। बस अगर आप ये खाएंगे ना तो गारंटी है मेरी, आप दोबारा इसे ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि ये बने ही इतने टेस्टी हैं।
तो इस क्रिसमस मेरे साथ मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन पे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नई और सरल रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। Thank you.